हरियाणा सरकार के forest ranger, deputy forest ranger और फॉरेस्टर पदों पर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी होने के बाद नया विवाद शुरू हो गया है। इस अधिसूचना के बाद राज्य में विवाद खड़ा हो गया। सामाजिक कार्यकर्ता इसे महिला विरोधी बता रहे हैं। राज्य के बड़े नेताओं ने भी इस अधिसूचना का विरोध किया है। आइए पहले जान लेते हैं कि इस अधिसूचना में ऐसा क्या है जो इतना विवाद का विषय बन गया है। दरअसल वन विभाग के पदों के लिए जारी इस भर्ती अधिसूचना में पुरुषों के साथ साथ महिलाओं की भी छाती मापने की बात कही गई है। पुरुषों के लिए छाती बिना फुलाए नवासी सेंटीमीटर और फुलाने के बाद चौरासी सेंटीमीटर रखी गई है। वहीं महिलाओं के मामलों में ये दोनों माप चौहत्तर सेंटीमीटर और नवासी सेंटीमीटर रखी गई है। इसी तरह अलग अलग पदों के लिए ये पैमाने अलग अलग रखे गए हैं। बता दें, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग द्वारा शारीरिक माप परीक्षा के माध्यम से ग्रुप सी पदों की भर्ती के संबंध में सात जुलाई को अधिसूचना जारी की गई थी, जिसमें इस बारे में बात की गई थी। इसमें सभी टेस्ट 13 जुलाई से 23 जुलाई के बीच होने के लिए तय किया गया था। बता दें, इसमें सभी टेस्ट 13 जुलाई से 23 जुलाई के बीच होने के लिए तय किया गया था। दूसरे पेज पर शारीरिक माप वाले कॉलम में महिला और पुरुष रेंजर्स और डिप्टी रेंजर्स की छाती की माप लिखी गई थी। इस अधिसूचना के जारी होने के बाद से ही विवाद खड़ा हो गया है। पक्ष विपक्ष एक दूसरे पर निशाना साध रहे हैं। वहीं जब इस मुद्दे पर हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के अध्यक्ष भोपाल सिंह खादरी से India News Haryana ने बातचीत की तो सुनिए उन्होंने क्या कहा।
हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की ओर से पीएमटी यानी कि फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट को लेकर प्रक्रिया जो है उसकी जो है शुरुआत कर दी गई है, लेकिन एक नोटिफिकेशन ने पूरे हरियाणा में जो है वो सियासत इस पूरे मामले पर जो है वो होना शुरू हो गई है। इसमें महिलाओं की चेस्ट मेजरमेंट को लेकर जो है एक नोटिफिकेशन आया है, जिसके बाद विपक्ष की ओर से बड़े सवाल जो है वो खड़े किए हैं। ऐसे में नियम क्या कहते हैं, नोटिफिकेशन किस हवाले पर हुई है, ये तमाम चीजों पर बात करने के लिए हमारे साथ हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष जो हैं भोपाल सिंह खदरी साहब मौजूद हैं। खदरी साहब, बड़ा बवाल जो है विपक्ष इस मुद्दे को लेकर कर रहा है कि मेजरमेंट जो है वो महिलाओं की जो ऑर्डर आए हैं वो कतई स्वीकार्य नहीं है। क्या नियम कहता है और क्या कहेंगे इस मुद्दे पर?
ये जब एडवर्टाइजमेंट हुई थी इन पदों के लिए जिसमें शारीरिक मापदंड अनिवार्य हैं, तो तभी हमने ये ऑब्जेक्शन किया था डिपार्टमेंट्स को कि ये ठीक नहीं है। तो डिपार्टमेंट्स ने हमारे को ये जवाब दिया था अपने पत्र में कि ये रूल्स बने हुए हैं, हमारे रिक्रूटमेंट्स रूल हैं और आज से नहीं लगभग 20-25 साल से रूल बने हुए हैं। रूल चेंज करने में बहुत ज़्यादा देरी होती है, वो कैबिनेट स्तर तक जाती है, तो इसमें 8 से 10 महीने लग जा लग जाएंगे। तो जब ये जवाब आया तो हमने सोचा एक तरह से कि ये महिलाओं की जो सीटें हैं वो इससे बाहर निकाल देते हैं। फिर हमने विचार किया कि अगर हमने ये कहा तो ये जो लोग आज हमारी बहन बेटियों के को गुमराह कर रहे हैं, यही तब ये कहते हैं कि ये सरकार महिला विरोधी है, कोई भी पोस्ट इन्होंने महिलाओं की इसमें मेंशन नहीं की है, तो इन्होंने तो कुछ ना कुछ बोलना है। उस टाइम ये महिला विरोधी कहते और आज ये कुछ और कह के बच्चों को गुमराह कर रहे हैं।
विपक्ष के नेताओं का ये कहना है कि पुलिस भर्ती में भी मेजरमेंट नहीं होती है, ऐसे में हवाला दिया जा रहा है कि आखिरकार ये फैसला किया ही क्यों गया। विभागों का कहना है, जिस तरह से आपने कहा कि ये रूल्स में है सर, अब क्या प्रक्रिया फॉलो की जाएगी इस पीएमटी की प्रक्रिया में? जो अभ्यर्थी हैं, महिलाएं जो आएंगी, उनके लिए क्या, किस तरह से जो है ये पीएमटी का प्रोसेस जो है वो आप लोग कंडक्ट करने की तैयारी कर रहे हैं?
देखिए, ऐसा है, पहले तो मैं स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि रूल मनोहर सरकार ने नहीं बनाए, HSSC ने नहीं बनाए। जो लोग आज इस पे क्वेश्चन कर रहे हैं उन्हीं के राज्य के रूल बने हुए हैं। और इसी दौरान जिस चार दिन पहले जिस महिला नेत्री के साथ सुरजेवाला जी बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, इस दौरान वो भी इस प्रदेश की फॉरेस्ट मिनिस्टर रह चुकी है, मेरी बहन किरण चौधरी। अगर महिलाओं के बारे में इतना ही वो था तो उन्होंने अपने कार्यकाल में ये रूल बदल देने चाहिए थे। तो हमारी बेटियां आज जो हमारी कहते हैं हमारी छोरियां कोई छोरों से कम थोड़ी हैं। और जैसा कि आपने कहा कि ये बंद कमरे में होगा, महिला डॉक्टर और महिला कोच जो है, इस तरह की जो मेजरमेंट है हमारी बहन बेटियों की, वो महिलाएं करेंगी। यहाँ तक कि चेयरमैन को भी उस कमरे में जाने की इजाजत नहीं होगी।
नौकरी को लेकर सियासत बहुत रहती है, अगर निकलती हैं तो इस तरह के मुद्दे उठ जाते हैं। सर क्या कहेंगे तमाम जो आरोप आते हैं? सर
नहीं, ये जो है विपक्षी दल, वैसे मैंने इस भाषा में बोलना नहीं चाहिए, मेरे पास मैंने गोपनीयता की शपथ ली थी माननीय मुख्यमंत्री जी ने, वरना मैं इनके चीथड़े उधेड़ के रख सकता हूं इस मामले में कि कैसे कैसे भर्तियां हुई थी। सुरजेवाला जी आज जो प्रश्न चिन्ह लगा रहे हैं, पब्लिक हेल्थ के मिनिस्टर थे, हरियाणा के लास्ट बॉर्डर का गांव है कलेसर, वहां पे ट्वेल्व ऑपरेटर भी पैंतालीस सौ रुपए में नरवाना का लगा हुआ था। तो भेदभाव की बात कर रहे हैं, तो आज टारगेट HSSC और एचपीएससी को ये इसलिए कर रहे हैं कि मनोहर सरकार इन आने वाले छह महीनों में साठ हजार भर्तियां करके कहीं दोबारा से सरकार में ना आ जाए, लोकप्रिय न हो जाए। पूरा का पूरा टारगेट और सारी बातों को छोड़ के एचपीआर, एचपीएससी और HSSC को कर रखा है। कैंडिडेट को कोई ऐतराज नहीं है, इन लोगों को ऐतराज है। जब हमने एडवर्टाइजमेंट की या अभी नोटिस निकाला, मेरी एक बहन भी बेटी ने जो उम्मीदवार है उसने कोई ऑब्जेक्शन नहीं किया। इनके पेट में पता नहीं क्या मरोड़े उठ रहे हैं कि ये खाम खा के मुद्दे उठा के ले आते हैं और एक भद्दा मजाक अपनी मानसिकता दर्शाने का काम करते हैं।
सीईटी मेंस चार फीसदी जिस तरह से एडजस्टमेंट को लेकर सर चल रहा है, क्या कुछ आपने लीगल राय भी ली है, क्या कुछ उसमें सामने निकल कर आया और किस तरह से इंप्लीमेंटेशन जो है उसकी की जाएगी?
अभी तो जो सीटी का ड्राफ्ट है, सीटी के जो नियम हैं, हम उसके अनुसार ही भर्ती करेंगे और पोस्ट के चार गुना बुलाएंगे। जो हमने फार्मूला अपनाया है वो आज हमने एजी साहब को वेट के लिए हम गए थे और दो तीन घंटे की हमने डिस्कशन की है इस पे। एक दो दिन में हम राइटिंग में वो जो फार्मूला है हमारा वो उसको पब्लिक डोमेन में डाल देंगे।
भोपाल सिंह खत्री ने साफ तौर पर यह कहना है कि इस पूरे मामले पर बस ओछी सियासत करने का काम जो है वो विपक्षी नेताओं की ओर से किया जा रहा है और ऐसे में कहीं ना कहीं जो कैंडिडेट्स हैं उनको इस बात की आपत्ति नहीं है, क्योंकि बंद कमरे में महिला ऑफिसर्स ही जो है जो प्रोसेस है उसको करते हुए जो है वो आ, आगे बढ़ाएंगी, लेकिन कहीं ना कहीं ओछी मानसिकता जो है वो यहां पर दिखाने का काम जो है वो विपक्षी नेताओं की ओर से किया जा रहा है। कैमरा पर्सन मोनू के साथ विपिन परमार, India News, पंचकुला।